इस लेक्चर में हम Dr. B.R. Ambedkar के बारे में डिस्कस करेंगे। ये इमेज में आप देख सकते हो जी, ये बी आर Ambedkar. अभी क्यों कर रहे हैं जी डिस्कस? एक तो इनकी आज 14 अप्रैल को बर्थ एनिवर्सरी होती है और इसलिए भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जो कोरोना का वैक्सीनेशन इनिशिएटिव ड्राइव चल रहा है उसको लोगों से अपील किया था कि इसको सेलिब्रेट किया जाए। कब से कब तक? इलेवेंथ ऑफ अप्रैल से लेकर फोर्टीन अप्रैल तक। इलेवेंथ ऑफ अप्रैल को ज्योतिबा फूले जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है। हमने इनको कवर कर चुके हैं एक क्लास में और आज कवर कर रहे हैं Bhimrao Ambedkar जी को, जिनकी 14 अप्रैल को होती है। देखो ये हमारी prelims और mains दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। prelims के लिए कुछ फैक्ट्स वगैरह देखेंगे हम इनके बारे में और mains के लिए इनकी आइडियोलॉजी, विचारधारा क्या थी जी, वो इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी पूछ लेते हैं कि इनकी आइडियोलॉजी प्रेजेंट, मतलब प्रेजेंट में किस लिए इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए, मतलब अभी क्या महत्वपूर्ण है इनकी आइडियोलॉजी का, तो सारा देखेंगे इसमें डिटेल से। इनको पूरा नाम है जी इनका डॉक्टर भीमराव रामजी Ambedkar. इनको पॉपुलरली बाबा साहेब Ambedkar के नाम से जाना जाता है। ये Indian constitution के मेन आर्किटेक्ट थे, मतलब भारतीय संविधान बनाने में इनका अहम रोल था जी, सबसे इंपॉर्टेंट रोल था। ये पॉलिटिकल लीडर थे जी, फिलोसफर थे, राइटर थे, इकोनॉमिस्ट थे, स्कॉलर थे, मतलब विद्वान, सोशल रिफॉर्मर थे। इन्होंने अनटचेबिलिटी को इरेडिकेट करने में अपना योगदान दिया, पूरी लाइफ डेडिकेट कर दी जी छुआछात को मिटाने में। छुआछात मतलब है जी अनटचेबिलिटी, यानी कि discrimination on the basis of caste, जाति के नाम पे, आधार पे जो भेदभाव होता है ऊंची और नीची जाति क्रिएट करके, और जो सोशल इनइक्वलिटी है इंडिया में, सामाजिक असमानता है, उसको मिटाने में इनका अहम योगदान है। इनका जन्म होता है जी 14 अप्रैल नाइन, 1891 को, 14 अप्रैल, अप्रैल 1891 में मध्य प्रदेश के एक सिटी में इनका जन्म, जन्म होता है, गांव में जी। ये मेहर कास्ट से बिलोंग करते थे, हिंदू की में ही है जी, हिंदू की मेहर कास्ट है, और मेहर कास्ट को अनटचेबल समझा जाता था जब इनका जन्म हुआ था। आज भी लोग मेहर कास्ट को अनटचेबल ही समझते हैं बहुत सी जगह में, जो अपर क्लास के लोग होते हैं। और इनके साथ बचपन से ही इन्होंने डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिला था जी इन्हें बचपन से ही। ये इनके जो फादर थे जी वो ब्रिटिश जो आर्मी थी उनमें सोल्जर थे, इसी वजह से इनको पढ़ने का अधिकार मिला। और ये पढ़ने जाते थे तो स्कूल में जी इनके जो स्कूल में जो कमरा होता था, अपर कास्ट के बच्चे वो बैठते थे कमरे में और कमरे के बाहर इन्हें बैठाया जाता था अलग। और इनके लिए इन्होंने लिखा है अपनी बुक में अलग पॉट रखा जाता था, बर्तन, या फिर अगर एक ही बर्तन है, पॉट है, घड़ा पानी पीने के लिए पानी, तो जो पियन होता था जी चपड़ासी, वो इन्हें पानी पिलाता था अलग से, मतलब गिलास से ऊपर से पानी डालता था और हाथ से ये जैसे ओक बना के पीते हैं ना, ऐसे पीते थे ताकि गिलास टच ना हो जाए इनके। तो अगर मान लो किसी दिन पियन नहीं आई थी, छुट्टी पे है, तो पूरे दिन भर इन्हें प्यासा रहना पड़ता था, या फिर कोई और बच्चा आके इन्हें पानी पिलाता था, खुद ये हाथ नहीं लगा सकते थे। तो उन्होंने बचपन से ही डिस्क्रिमिनेशन झेला। कुछ फैक्ट्स पढ़ते हैं जी इनके बारे में।
1924 में जी इन्होंने एक बहिष्कृत हितकरणी सभा बनाई। इसका इंग्लिश नेम है जी आउटकास्ट वेलफेयर एसोसिएशन। मतलब इन्होंने जो डाउन ट्रोडन है जी, जो पिछड़ी हुई कास्ट हैं, बैकवर्ड क्लासेज हैं, उनके, उनमें एजुकेशन और कल्चरल रिफॉर्म करने के लिए जी, एजुकेशन शिक्षा स्प्रेड करने के लिए इन्होंने ये सभा बनाई। और इसी नाम से एक बहिष्कृत, जो ये बहिष्कृत है, बहिष्कृत भारत के नाम से एक फोर्ट नाइटली न्यूज़पेपर चलाया। फोर्ट नाइटली न्यूज़पेपर का मतलब है जी पंद्रह दिन। फोर्ट नाइटली का मतलब होता है पंद्रह दिन में कोई चीज़ हैपन होती हो। तो फोर्ट नाइटली एक न्यूज़पेपर चलाया बहिष्कृत सब भारत के नाम से, बहिष्कृत भारत के नाम से चलाया 1924 में। और फिर 1927 में, 1927 में इन्होंने एक अलग संघ बनाया किस, जिसका नाम था समता, समझा, समता समाज, ये समाज समता संघ, समाज समता संघ, इस नाम से इन्होंने ये संघ बनाया 1927 में। इन्होंने किस लिए? ताकि हिंदू और दलित के बीच में मतलब इक्वलिटी लाई जा सके। हिंदू और दलित के बीच में इक्वलिटी लाने के लिए समाज समता संघ इन्होंने बनाया 1927 में। और उसके बाद जी इन्होंने जी एक टेंपल एंट्री मूवमेंट चलाया 1930 में। ऐसा होता था कि जो दलित लोग थे, यानी कि डिप्रेस्ड क्लास के लोग, उन्हें टेंपल में एंट्री नहीं दी जाती थी, मंदिरों में घुसने का अधिकार नहीं था। तो इन्होंने नासिक में एक टेंपल है कालाराम टेंपल 1930 में, कि सभी लोगों को मंदिर में जाने का अधिकार हो और किसी सभी को ह्यूमन राइट हो, मानव अधिकार हो, सोशल जस्टिस हो, सामाजिक न्याय हो, इसके लिए इन्होंने स्ट्रगल किया और टेंपल एंट्री मूवमेंट चलाया। इन्होंने जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी, तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1930 से लेकर 32 तक जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कराई थी, तो तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर Ambedkar जी ने पार्टिसिपेट किया और उसमें जो अनटचेबल लोग थे उनको रिप्रेजेंट किया और उनके व्यूज रखे जी अपने मतलब ब्रिटिश लोग के सामने इनके इंटरेस्ट के लिए। 1932 में क्या हुआ जी, मैकडोनल्ड अवार्ड आया। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया इंडिया में मैकडोनल्ड अवार्ड या कॉम्युनल अवार्ड। किस लिए? जैसे 1909 याद है आपको, उसमें मोंटे मिर्लो, मोंटे, ये मोंटे मॉर्ले मिंटो आया था, मॉर्ले मिंटो ना इसका नाम, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आया था, जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 भी बोलते हैं, जिसमें मुस्लिम, मुस्लिम कम्युनिटी को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया था। सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब है जी कि ये इलेक्शन में मुस्लिम लोग ही खड़े होंगे किसी पर्टिकुलर जगह से और उस पे मुस्लिम लोग ही वोट कर सकेंगे, समझ गए? मतलब मुस्लिम लोग ही खड़े होंगे और मुस्लिम ही वोट कर सकेंगे, हिंदू नहीं वोट कर सकेंगे पर्टिकुलर कंस्टिट्यूंसी में, एरिया में। ये है सेपरेट इलेक्टोरेट। इसी तरह का सिस्टम लाया गया दलित लोगों के लिए, पिछड़ी जाति के लोगों के लिए कॉम्युनल अवार्ड नाम से 1932 में। उस समय पे गांधी जी पूना की यरवदा जेल में थे जी, यरवदा सेंट्रल जेल में। तो गांधी जी इस बात से बहुत नाराज हुए। उन्होंने सोचा कि ये तो हमारी हिंदू कम्युनिटी को डिवाइड कर देगा ऊंची जाति और नीची जाति के नाम पे, और गांधी जी चाहते थे कि एक हिंदू कम्युनिटी पूरी एक रहे, तो वो नाराज हुए जी। उन्होंने फास्ट कर लिया अनटू डेथ, मतलब मरते दम तक फास्ट करेंगे अगर ये वापस नहीं लिया कॉम्युनल अवार्ड।
तो इसमें जी फिर Ambedkar को समझाया गया जी, Bhimrao Ambedkar जी मेन लीडर थे दलित लोगों के, तो उन्होंने मान लिया ठीक है जी हम नहीं लेंगे इसे कम्युनल अवार्ड। तो ये फिर इनके बीच में गांधी जी और Ambedkar जी के बीच में एक समझौता हुआ, एग्रीमेंट, जिसका नाम है पूना पैक्ट। पूना पैक्ट के नाम से इस समझौता यही हुआ कि हम कम्युनल अवार्ड को नहीं लेंगे, ड्रॉप कर दिया आइडिया ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट का, जो कम्युनल अवार्ड आया था सेपरेट इलेक्टोरेट दलित के लिए ड्रॉप कर दिया ये आइडिया, और उसके बेस पे नंबर ऑफ सीट रिजर्व कर दीजिए डिप्रेस्ड क्लास के लिए। मतलब जो भी डिप्रेस्ड क्लास थी, दलित समाज के लोग थे, उनके लिए कुछ कॉन्स्टिट्यूंसी में रिजर्व सीट रख दी कि उन सीट से मतलब ये खड़े हो सकेंगे, लेकिन उसमें वोट सारे करेंगे, हिंदू पीपल हो चाहे मुस्लिम पीपल हो, सब वोट करेंगे। तो ये कुछ सीट रिजर्व रख दी। 1936 में इन्होंने जी एक इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी एस्टेब्लिश की, फाउंड की इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी। और 1939 में जब सेकंड वर्ल्ड वार हुआ था तो इन्होंने इंडियंस से कहा कि आप ज्वाइन करो आर्मी को, और अगेंस्ट जो ब्रिटिश आर्मी लड़ रही थी जर्मनी के अगेंस्ट, और जर्मनी में था नाजिज्म, तो इन्होंने कहा कि नाजिज्म को डिफीट करने के लिए, हराने के लिए आप इंडियन आर्मी में साथ दो जी ब्रिटिश का। इन्होंने कहा नाजिज्म को और फासिज्म को हराने के लिए। नाजिज्म था जी जर्मनी में, जर्मनी में क्या था, हिटलर नेता था जी, नाजी पार्टी थी एक, नाजी पार्टी के नाम से, जैसे हमारे देश में पार्टी है ना कांग्रेस पार्टी वगैरह, ऐसे नाजी पार्टी थी जर्मनी में। तो ये नाजी पार्टी ने का एक आइडियोलॉजी थी जिसको बोलते हैं नाजिज्म। नाजिज्म ये चाहता था कि ये जर्मनी का प्योरिफिकेशन करे, शुद्धिकरण करे, कि जो जूज थे ना उनको मरवा रहा था जी हिटलर, जूज जाति को, जो जू जूज जाति के कुछ लोग हैं जी उनको मरवा रहा था, मतलब उनकी एक तरह से नरसंहार करवा रहा था, जीनोसाइड। तो यही था जी नाजिज्म। तो इसको हराने के लिए Ambedkar जी ने कहा कि ये नाजिज्म क्या है, किसी कम्युनिटी को जी कास्ट के बेस पे यानी कि रिलीजन के बेस पे किसी कम्युनिटी के अगेंस्ट भेदभाव करती है नाजिज्म, डिस्क्रिमिनेशन करती है। तो इस फिलोसफी को, नाजिज्म को और फासिज्म को हराने के लिए आप ब्रिटिश आर्मी में शामिल हो जाओ और उसका साथ दो। और इन्होंने जी फिर नाइनटीन फोर्टी, 1942 में एक एससी फेडरेशन एस्टेब्लिश की, फाउंड की, स्थापना की एससी फेडरेशन की, एससी फेडरेशन 1942 में। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट इन्होंने जी 14 अक्टूबर 1956 को, 1956 में 14 अक्टूबर को इन्होंने अपना धर्म कन्वर्ट कर लिया बुद्धिज्म में। इन्होंने बुद्धिज्म अपना लिया। किस बेस पे? इन्होंने कहा कि हिंदुज्म में डिस्क्रिमिनेशन होता है, मैन डिस्क्रिमिनेट करता है, डिस्क्रिमिनेट करता है मैन अगेंस्ट मैन, मतलब आदमी आदमी के बीच में भेदभाव करते हैं हिंदुज्म में। तो इसको छोड़ के इन्होंने बुद्धिज्म को अपना लिया। और उसी टाइम में, उसी ईयर में इन्होंने अपनी लास्ट राइटिंग लिखी, मतलब लास्ट बुक लिखी, जिसका नाम है बुद्धा एंड हिज धर्मा। इन्होंने लास्ट बुक लिखी जी 1990 में। इन्हें डॉक्टर Bhimrao Ambedkar जी को भारत रत्न दिया गया, गवर्नमेंट ने दिया भारत रत्न मरने के बाद। ये 1990 में जी 14 अप्रैल 1990 से लेकर 14 अप्रैल 1991 को ईयर ऑफ सोशल जस्टिस के नाम से सेलिब्रेट किया, in the memory of Baba Saheb के नाम पे ये ईयर सेलिब्रेट किया। एक गवर्नमेंट ने जी ministry of social justice and empowerment के अंडर एक फाउंडेशन बनाई, डॉक्टर Ambedkar फाउंडेशन, 24 मार्च 1992 को।
ये एज ए सोसाइटी रजिस्टर करी, सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 में ये सोसाइटी की तरह रजिस्टर की। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था जी, इसका टारगेट क्या था इस सोसाइटी का, जो फाउंडेशन Ambedkar फाउंडेशन लॉन्च की थी गवर्नमेंट ने 1992 में, इसका टारगेट था जी जो Ambedkar की जी डॉक्टर Bhimrao Ambedkar की आइडियोलॉजी और मैसेज को स्प्रेड करने के लिए कुछ प्रोग्राम बनाए हुए थे, स्कीम योजना चलाई जा रही थी, उनको इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए ये फाउंडेशन बनाई, Ambedkar फाउंडेशन जो है जी ये Ambedkar फाउंडेशन। नेक्स्ट इनके कुछ वर्क हैं जी, मतलब कुछ बुक्स और भी लिखी डॉक्टर Bhimrao Ambedkar ने, उनका नाम है जी mook naik. ये एक वीकली पेपर था जी, मतलब कुछ वर्क थे इनका, पेपर था न्यूज़पेपर mook naik 1920 में इन्होंने चलाया जी। जनता नाम से वीकली था जी एक 1930 में। एनिहिलेशन ऑफ कास्ट एक बुक है जी इनकी 1936 में लिखी। अनटचेबल एक बुक लिखी जी 1948 में। और बुद्धा और कार्ल मार्क्स नाम से बुक लिखी जी 1956 में, 1956 में। तो इनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक और न्यूज़पेपर हैं, ये आपको याद रखने हैं, मैच द फॉलोइंग में कहीं भी पूछे जा सकते हैं। अब पढ़ते हैं जी ये Indian constitution के मेन आर्किटेक्ट थे। कैसे? देखो जी, Indian constitution भारतीय संविधान बनाने के लिए बहुत सारी कमेटी बनी, उनमें सबसे मेजर मेन इंपॉर्टेंट कमेटी थी ड्राफ्टिंग कमेटी। उस ड्राफ्टिंग कमेटी के जी ये चेयरमैन थे Bhimrao Ambedkar जी, मतलब लास्ट साइन इन्हीं के थे जी, जो ये बोल देते थे वही होना था कॉन्स्टिट्यूशन में, वही लिखा जाना था, इनकी देखरेख में ही सारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया। ऐसा कहते हैं जी उस टाइम पे पूरी कॉन्स्टिट्यूस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी ना, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी जो संविधान बना रही थी उस टाइम में, उस टाइम में कोई भी इनके बराबर पढ़ा लिखा नहीं था जी, डॉक्टर Bhimrao Ambedkar के बराबर कोई भी पूरी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में कोई भी पढ़ा लिखा नहीं था इनके बराबर, तो इसलिए इन्हें ड्राफ्टिंग ड्राफ्टिंग कमेटी का जी चेयरमैन बनाया गया। इनके साथ ही जी इन्होंने सपोर्ट किया कि फंडामेंटल राइट हों कॉन्स्टिट्यूशन में और स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट का सपोर्ट किया, तो रखा इन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट स्ट्रॉन्ग रखी संविधान में। और माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्शन देने के लिए कुछ आर्टिकल जोड़े जी, जैसे माइनॉरिटी के लिए आर्टिकल 29, 30, ताकि जैसे मुस्लिम सिख लोग हैं जी वो अपनी एजुकेशन को प्रमोट कर सकें, कल्चर को प्रमोट कर सकें, तो इनके लिए आर्टिकल 29, 30 रखा जी इन्होंने। और देखो वुमेंस के लिए, चाहे अपर कास्ट की वुमन हो चाहे लोअर कास्ट की वुमन हो, उनके लिए बहुत इन्होंने काम किया जी। हिंदू कोड बिल है एक, इन्होंने लाया गया, किस लिए लाया हम ही डिस्कस करेंगे जी आगे अभी हम। आर्टिकल 32 है जी जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक फंडामेंटल राइट है, इन्होंने उसको कहा ये कॉन्स्टिट्यूशन का सोल एंड हार्ट है, हार्ट है मतलब आत्मा है, ये दिल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। अगर आर्टिकल 32 नहीं है तो कुछ भी नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में। नेक्स्ट इन्होंने सपोर्ट किया सेंट्रल स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट को। इन्होंने इसलिए सपोर्ट किया क्योंकि दे, देखो जी अगर लोकल गवर्नमेंट को या प्रोविंशियल लेवल पे गवर्नमेंट को पावरफुल पावर दे देंगे, अगर मान लो जी स्टेट लेवल पे या लोकल लेवल पे गवर्नमेंट पावरफुल होगी, तो इनका मानना था कि लोकल लेवल पे क्या जी, विलेज एरियाज पे कास्ट डोमिनेट करती है जी, कास्ट का डोमिनेशन है, मतलब अपर कास्ट डोमिनेट करती है। तो वो क्या करेंगे, जो अभी भी जो दलित लोग हैं जी उनको पिछड़े ही रह जाएँगे, उन पे उनके पास कोई पावर नहीं आ पाएगी और सारे इलेक्शन में चुन के अपर कास्ट के लोग ही आएँगे और उनके पास पावर रहेगी। तो ये मानते थे कि स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट होनी चाहिए, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट पे, नेशनल गवर्नमेंट पे कास्ट का जो इन्फ्लुएंस है बहुत ही कम है, कास्ट प्रेशर। तो इसलिए इन्होंने स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रमोशन किया। लेकिन गांधी जी ने स्ट्रॉन्ग विलेज लेवल पे गवर्नमेंट स्ट्रॉन्ग हो, विलेज पंचायत हो, उसका उन्होंने, उन्होंने प्रमोट किया था जी। गांधी जी की प्रिंसिपल ये था विलेज लेवल पे स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट हो, तो उसके एक दूसरे के अगेंस्ट थे जी ये दोनों आइडियोलॉजी में। ये जी डरते थे कि माइनॉरिटी के राइट को लेके कि डेमोक्रेटिक जो रूल है जी उसका मतलब ये नहीं है कि वन वोट और वन, वन मैन और वन वोट हो, मतलब एक आदमी एक वोट हो, सिर्फ इतना मतलब नहीं है। उसका ये मतलब है जी कि माइनॉरिटीज हैं उनको भी पावर शेयर की जाए उनके साथ भी। तो ये डरते थे, अगेंस्ट थे किसके, मेजोरिटेरियन, मेजोरिटेरियनिज्म सिंड्रोम के। ये एक ऐसी आइडियोलॉजी जी जिसमें मेजोरिटी रूल करती है माइनॉरिटी के ऊपर, तो इनको इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में माइनॉरिटीज़ को सेफगार्ड के लिए इसलिए कुछ प्रोविजन रखी, जैसे आर्टिकल 29 और 30 हमने डिस्कस किए। कुछ लोगों ने जी क्रिटिसाइज किया इनको कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन संविधान में पूरे वर्ल्ड में लेंथिएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है, सबसे लंबा कॉन्स्टिट्यूशन है, इतने लंबे कॉन्स्टिट्यूशन की क्या जरूरत थी। तो इन्होंने उसके जवाब में कहा कि देखो भाई साहब, ये डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो बनाया हमने, कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, ये ट्रेडिशनल सोसाइटी पे बेस्ड है और हमारी ट्रेडिशनल सोसाइटी रही है कि आगे लीडर क्या है जी, कॉन्स्टिट्यूशन को विदाउट टेक्निकली इसे ना मतलब टेक्निकली वॉयलेट ना करें, इसका मिस मिसयूज ना करें, इसको रोकने के लिए सबके लिए सेफ गार्ड दिया गया है, मतलब एक सुरक्षा दी गई है कॉन्स्टिट्यूशन में सभी कम्युनिटी को, सभी लोगों को, और सारे जो भी रीति रिवाज उसको ध्यान में रख के जी सेफ गार्ड दिया गया है। तो इस तरह से Ambedkar जी अवेयर थे जी कि प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज जो आने वाली है इंडिया में आगे फ्यूचर में, उनके बारे में भली भांति परिचित थे जी, अवेयर थे। इस तरह से उन्होंने जी ये कॉन्स्टिट्यूशन में रखी प्रोविजन और लेंथिएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। नेक्स्ट जी कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी के मॉरलिटी के बारे में इनका क्या विचार था जी। Constitutional morality according to Bhimrao Ambedkar ये थी कि मान लो जी कोई डिफरेंट पीपल हैं या फिर एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, कोई कॉन्फ्लिक्ट इंटरेस्ट है जी, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट मतलब बीच में झगड़ा होता है जी डिफरेंट पीपल और एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में, तो इनके बीच में इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन लाना चाहिए। और इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन कैसे होगा? कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी से। इन्होंने कहा कि ये जो अगर कॉन्फ्लिक्ट हमें रिजॉल्व करना है तो विदाउट एनी कन्फ्रंटेशन, मतलब बिना लगा-, लड़ाई झगड़े के अगर कॉन्फ्लिक्ट हमें, कॉन्फ्लिक्ट का मतलब है जी विवाद, डिस्प्यूट, अगर हमें बिना लड़ाई झगड़े के डिस्प्यूट को मिटाना है तो सारे जो ग्रुप्स हैं जी उनको एक साथ आना पड़ेगा। और इसके लिए ये कॉन्स्टिट्यूशन है जी कि constitution can play important role. इसमें क्या है अकॉर्डिंग टू हिम है जी, जो सोसाइटी इंडिया की सोसाइटी बेस्ड है किस पे डिवाइडेड है, इंडिया की जो सोसाइटी है, समाज है, वो डिवाइडेड है, विभाजित है किसके बेस पे, कास्ट के बेस पे, रिलीजन, लैंग्वेज और अदर फैक्टर के बेस पे ये डिवाइडेड है। तो सबके लिए एक कॉमन मोरल कंपास होना चाहिए, सबके लिए, मतलब चाहे कोई भी कास्ट, कम्युनिटी का, रिलीजन का, धर्म का हो, सबके लिए कॉमन मॉरल ड्यूटी होनी चाहिए। और वो था जी कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान। तो संविधान दोनों के बीच में, डिफरेंट कम्युनिटीज और एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसे बिना लड़ाई झगड़े के सॉल्व रिजॉल्व कर सकता है। नेक्स्ट है जी डेमोक्रेसी के बारे में इनकी क्या आइडियोलॉजी थी। डेमोक्रेसी के बारे में ये जी कंप्लीट फेथ था जी, मतलब लोकतंत्र में इनका कंप्लीट फेथ था जी, पूरी आस्था थी इनकी डेमोक्रेसी में। और ये कहते थे कि देखो जो डिक्टेटरशिप है, डिक्टेटरशिप का मतलब है जो किंग होता है ना, राजा, बिना चुने हुए राजा का बेटा राजा बन जाता है, उसका बेटा फिर राजा बनता है, उसे बोलते हैं डिक्टेटरशिप। जो डिक्टेटरशिप है वो क्विक रिजल्ट तो ला सकता है, प्रोड्यूस कर सकता है, लेकिन ये वैलिड फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है डिक्टेटरशिप। तो डेमोक्रेसी को उन्होंने सुपीरियर बताया जी किसी और गवर्नमेंट से, लिबर्टी को इन्हेंस करने के लिए। लिबर्टी का मतलब है जी फ्रीडम, फ्रीडम को इन्हेंस करने के लिए डेमोक्रेसी एक अच्छा शासन है। और इन्होंने सपोर्ट किया पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी को, जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में अभी भी है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, और उसी के बेस पे गवर्नमेंट बनती है जी हमारे देश में। इन्होंने एम्फेसाइज किया कि democracy as a way of life, एक लाइफ का हिस्सा है जी डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ पॉलिटिकल स्फेयर में डेमोक्रेसी हो, डेमोक्रेसी का मतलब है जी पर्सनल हो, सोशल और इकोनॉमिक स्फेयर में भी डेमोक्रेसी, लोकतंत्र आना चाहिए। इनका ये कहने का मतलब ये था। कहने का मतलब ये जी पॉलिटिकल का मतलब है सिर्फ वोट देने का अधिकार हो सभी को इक्वली, सिर्फ ये डेमोक्रेसी नहीं है, सामाजिक रूप में भी इक्वलिटी हो, इकोनॉमिक स्फेयर में जी आर्थिक व्यवस्था, सभी लैंड वगैरह का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वली हो, ये भी डेमोक्रेसी है। तो इन्होंने इस पर ही जोर दिया था। इनका ये था जी डेमोक्रेसी को जी ड्रास्टिक चेंज लाना चाहिए सोशल कंडीशन में, सोसाइटी की सोशल कंडीशन में। तो इनका मानना ये था कि जो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी है जी उसका मतलब है वन मैन वन वोट। तो डेमोक्रेटिक जो गवर्नमेंट है जी उसका सिर्फ ये मतलब नहीं है कि पॉलिटिकल डेमोक्रेसी हो, उसका मतलब ये भी है जी डेमोक्रेटिक सोसाइटी हो। जो डेमोक्रेटिक सोसाइटी का मतलब ये है जो सोसाइटी में जो कास्ट हर्डल्स है ना एग्जिस्ट करती है हमारी सोसाइटी में, वो रियल डेमोक्रेसी को अचीव करने में एक बाधा है जी, हर्डल्स हैं। तो इनको पहले रिमूव कर देना चाहिए ताकि सोसाइटी में फ्रेटर्निटी, भाईचारा और इक्वलिटी, समानता की स्पिरिट प्रमोट किया जा सके और डेमोक्रेसी को सोशल डेमोक्रेसी में कन्वर्ट किया जा सके, सामाजिक लोकतंत्र आए जी। सोशल डायमेंशन के साथ इनका ये भी मानना था जी कि ये लिबरलिज्म से इन्फ्लुएंस थे, मतलब जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है उसमें कुछ लिमिटेशन है, कुछ कमियां हैं जी पार्लियामेंट डेमोक्रेसी में इनके हिसाब से। क्या कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी क्या है जी, सिर्फ पॉलिटिकल डेमोक्रेसी पे ज़्यादा फोकस करती है और ज़्यादा फोकस करती है लिबर्टी पे, आज़ादी पे। और सिर्फ इनका मानना था कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का मतलब सिर्फ लिबर्टी नहीं है, उसका मतलब है जी सोशल और इकोनॉमिक लिबर्टी भी होनी चाहिए। और जो कि पार्लियामेंट डेमोक्रेसी है वो इग्नोर करती है सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को और फोकस किस पे करती है, लिबर्टी पे, सिर्फ आज़ादी पे ये करती है। तो इस तरह से इन्होंने पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को भी क्रिटिसाइज किया था कि सिर्फ ये लिबर्टी पे फोकस करती है, आज़ादी पे।
और जो ट्रू डेमोक्रेसी है उसका मतलब है जी लिबर्टी और इक्वलिटी दोनों पे फोकस किया जाना चाहिए, आज़ादी पे भी और समानता पे, दोनों पे इक्वली फोकस किया जाना चाहिए। लेकिन पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की इग्नोर करती है किसको? सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वलिटी को। नेक्स्ट इन्होंने इन्होंने सोशल रिफॉर्म के बारे में इनकी क्या आइडियोलॉजी थी जी? देखो बाबा साहिब ने अनटचेबिलिटी को अपनी पूरी लाइफ में रिमूव करने के लिए डिवोट कर दिया जी, मतलब पूरा योगदान दिया कि छुआछात को मिटाया जा सके, और नेशनल लेवल पे कंपेन भी चलाई जी इन्होंने अनटचेबिलिटी को रिमूव करने के लिए। इन्होंने क्या, इन्होंने कहा कि जब तक जी अनटचेबिलिटी को रिमूव नहीं किया जाएगा तो जो कास्ट सिस्टम है उसको भी अबॉलिश नहीं किया जा सकता। उसको भी अबॉलिश का मतलब है रिमूव, कि टोटलिटी में कास्ट सिस्टम को भी, जाति प्रथा को भी हटाया नहीं जा सकता जब तक अनटचेबिलिटी को, छुआछात को हटाया नहीं जा सकता, रिमूव नहीं किया जा सकता। तो इस तरह से इन्होंने जी अनटचेबिलिटी क्या जी एक स्लेवरी थी फॉर इंटायर हिंदू सोसाइटी। मतलब ये मानते थे जो अनटचेबिलिटी है वो पूरी हिंदू सोसाइटी के लिए गुलामी है, स्लेवरी है, गुलामी है। कैसे जी पूरी हिंदू सोसाइटी के लिए गुलामी, स्लेवरी? वो इस तरह से जी उन्होंने कहा, देखो अनटचेबल के साथ अनटचेबल को गुलाम बना के रखते हैं कुछ हिंदू की कास्ट, अपर कास्ट, लेकिन जो अपर कास्ट हैं वो भी एनस्लेव्ड हैं, वो भी स्लेव हैं। किसके गुलाम है वो? रिलीजियस स्कल्पचर के। रिलीजियस स्कल्पचर का मतलब है जी जो धार्मिक वेद हैं जी, पुराण हैं, ग्रंथ हैं, उनके बेस्ड पे वो भेदभाव करते हैं, उनके हिसाब से चलते हैं और लोगों के साथ भेदभाव करते हैं। तो ये गुलाम है जी रिलीजियस स्कल्पचर के, और जब ये गुलाम हैं तो ये गुलाम बनाएंगे कुछ कास्ट को जी हिंदुओं में। इस तरह से पूरी इंटायर हिंदू सोसाइटी गुलाम है जी, स्लेवरी है। और अगर इसको मिटाना है तो अनटचेबिलिटी को हटाना ही पड़ेगा, जिससे पूरी होल हिंदू सोसाइटी को इमेंसिपेशन किया जा सके, मतलब आज़ाद किया जा सके। तो इनका मानना ये था जी। कुछ प्रायोरिटी दीजिए इन्होंने सोशल रिफॉर्म के लिए। ये बिलीव करते थे इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इश्यू में बिलीव करते थे कि केवल और केवल सोशल जस्टिस क्या है जी अचीव किया जाना चाहिए, और जो सोशल इमेंसिपेशन है वो सबसे पहले आना चाहिए, पॉलिटिकल इमेंसिपेशन से पहले सोशल इमेंसिपेशन आना चाहिए। ये जो अपर कास्ट हिंदू है जी और जो लोअर कास्ट पे एट्रोसिटीज़ होती हैं उनको डिनाउंस किया, मतलब इन्होंने, इनका आइडिया था जी कि देखो सिर्फ इकोनॉमिक प्रोग्रेस करके ही किसी का भी मतलब फ्रीडम और इक्वलिटी नहीं ला जा सकती, क्योंकि इनका मानना था जो हिंदू सोसाइटी में जो स्लेवरी है वो प्रोग्रेस रुकी हुई है, वो है जी मेंटल स्लेवरी, मानसिक गुलामी है, मानसिक दासता है। तो इकोनॉमिक प्रोग्रेस करके कि आर्थिक स्थिति अच्छी करके ही सोशल जस्टिस नहीं लाया जा सकता, इनका मानना ये था कि इकोनॉमिक प्रोग्रेस ही सिर्फ ओनली इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि मेंटल स्लेवरी जो हिंदू सोसाइटी में है उसको पहले हटाना है। तो अगर सोसाइटी में रिफॉर्म लाना है, सोशल रिफॉर्म करना है, तो ये कास्टिज्म है, कास्ट सिस्टम है, जाति प्रथा है, उसको हटाना ही पड़ेगा। Has to do away with मतलब हटाना ही पड़ेगा। सोशल रिफॉर्म जी इनके अनुसार फैमिली रिफॉर्म करना पड़ेगा सोशल रिफॉर्म के लिए और रिलीजियस रिफॉर्म करना पड़ेगा। फैमिली रिफॉर्म का मतलब है जी इनके हिसाब से कि जो प्रैक्टिसेस हैं हिंदू सोसाइटी में, जैसे चाइल्ड मैरिज है, बच्चों की मैरिज कर दी जाती है छोटी आयु में, तो इसको रिमूव करना पड़ेगा, इरेडिकेट करना पड़ेगा। दूसरा जी रिलीजियस रिफॉर्म के बारे में इनका था कि जो वुमन को बांधा हुआ है लोगों ने, सबॉर्डिनेट समझा जाता है मैन का, तो इसके ये अगेंस्ट थे जी। इन्होंने स्ट्रांगली सपोर्ट किया एम्पावरमेंट ऑफ वुमन, महिला सशक्तिकरण के लिए बहुत ही काम किया जी इन्होंने। इन्होंने सपोर्ट किया कि महिला को राइट टू प्रॉपर्टी हो जी, महिला को भी जी अधिकार हो प्रॉपर्टी में, जो लैंड वगैरह उनके नाम पे नहीं होती, भूमि वगैरह, इनको भी अधिकार हो। इसके लिए इन्होंने जी हिंदू कोड बिल भी इन्होंने लाया जी, प्रमोट किया पार्लियामेंट में हिंदू कोड बिल। बहुत कंट्रोवर्सी चली जी थी हिंदू कोड बिल पे। आपको पता है जी हिंदू सोसाइटी पेट्रियल कर रही है, वुमेन्स को समान अधिकार नहीं दे पाई है, चाहे वो को, कोई भी कास्ट के हो, अपर कास्ट के, ब्राह्मण क्षत्रिय कोई भी हो जी, किसी भी कास्ट में इक्वल राइट नहीं मिले हैं, तो इसके समर्थक थे जी, वुमेन्स के समर्थक थे Ambedkar जी। कास्ट पे इन्होंने क्या कहा बोला जी, और कास्ट पे कहा जी हिंदू सोसाइटी को कास्ट सिस्टम ने रोका हुआ है, स्टेगनेंट किया हुआ है, जो ये सोशल इंटीग्रेशन तो रोकती है ही, और हमारा इंटीग्रेशन आउटसाइडर से भी रोकती है जी। एक हर्डल है इंटीग्रेशन विद आउटसाइडर, मतलब बाहर के लोगों से इंटीग्रेट करने में भी ये एक बाधा है, हर्डल है। तो इन्होंने हिंदू सोसाइटी को जी ये फेल हो गई है सेटिस्फाई करने में the test of homogeneous society, कि हिंदू सोसाइटी में जब तक एकता नहीं लाई जा सकती, होमोजीनियस सोसाइटी नहीं बनाई जा सकती, जब तक कास्ट सिस्टम को नहीं रिमूव किया जाएगा। डिफरेंट कास्ट ये एक क्या जी हर्डल बनी हुई है। इस इन्होंने कहा था जी caste system does not allow lower caste to prosper, मतलब जो अपर कास्ट है जी वो कास्ट सिस्टम के अनुसार लोअर कास्ट है उनको प्रॉस्पर, उनकी समृद्धि आने नहीं देती हैं। और इस तरह से जी इन्होंने एक काफ़ी लड़ाई लड़ी जी, battle for removal of untouchability, ताकि सबको जी ह्यूमन राइट और जस्टिस मिले। इन्होंने कुछ मेथड बताए जी किस तरह से अनटचेबिलिटी को हटाया जा सकता है, छुआछूत को रिमूव किया जा सकता है। इन्होंने कहा पहले तो सेल्फ रेस्पेक्ट क्रिएट करो, अपना आत्मसम्मान क्रिएट करो, ताकि आप जो इनहेरेंट आपके अंदर जो पॉल्यूशन है कि आप अपने आप को अपने माइंड में अनटचेबल समझते हो, पहले उसको हटाओ, उसको रिमूव करो। इन्होंने कहा उसके लिए पहले एजुकेशन लाओ जी, एजुकेशन होनी चाहिए। बाबा साहब Ambedkar का मानना ये था जी कि नॉलेज क्या है, knowledge is a liberating force, knowledge एक लिबरेटिंग फोर्स है जी, आज़ाद दिलाने के लिए नॉलेज सबसे अच्छा साधन है कि अगर अनटचेबिलिटी को हटाना है तो आप एजुकेशन को प्रमोट करो। और इन्होंने क्रिटिसाइज किया जी ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी, क्यों? क्योंकि इन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भी एजुकेशन के लिए लोअर कास्ट में एजुकेशन आए उसके लिए भी काफ़ी कुछ नहीं किया, और इन्होंने एक तरह से इंस्टीट्यूट किया, इन, इंसिस्टेड किया कि सेकुलर एजुकेशन के लिए कि सारे इक्वली लिबर्टी सभी स्टूडेंट के अमंग हो, इक्वलिटी, लिबर्टी और एजुकेशन सबके साथ प्रमोट हो जी, चाहे अपर कास्ट लोअर कास्ट कोई भी हो। नेक्स्ट इन्होंने एक तरीका बताया जी अनटचेबिलिटी को हटाने के लिए कि इकोनॉमिक प्रोग्रेस, कि इकोनॉमिक प्रोग्रेस होनी चाहिए जी, आर्थिक अवस्था अच्छी होनी चाहिए। अगर मान लो जी कोई विलेज कम्युनिटी है या ट्रेडिशनल जॉब करता है कोई, अपने रीति रिवाजों के अनुसार कोई, कोई भी व्यवसाय करता है जी, जॉब करता है, तो उसको छोड़ के और नई स्किल्स अचीव करनी चाहिए, नई दक्षता हासिल करनी चाहिए और जो मॉडर्न इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियलाइजेशन है उसका एडवांटेज लेना चाहिए। मतलब जो मॉडर्न इंडस्ट्रीज हैं उनमें अपनी जॉब लेनी चाहिए, नई जॉब करनी चाहिए, नई स्किल्स हासिल करके। तो इन्होंने इकोनॉमिक प्रोग्रेस के जरिए अनटचेबिलिटी को कैसे हटाया जाए ये कुछ तरीका बताया। नेक्स्ट इन्होंने बताया जी पॉलिटिकल स्ट्रेंथ, कि अगर अनटचेबिलिटी को हराना चाहते हो तो पॉलिटिकल पावर अचीव करो। अनटचेबल के पास पॉलिटिकल पावर होनी चाहिए ताकि वो प्रोटेक्ट कर सकें, अपने सेफ गार्ड कर सकें अपने राइट्स को और न्यू इमेंसिपेटरी पॉलिसीज बना सकें, इंट्रोड्यूस कर सकें। नेक्स्ट इन्होंने बताया जी कन्वर्जन, कि अगर इसके बाद भी कुछ ना हो तो कन्वर्ट कर लो, हिंदुइज्म को ही छोड़ दो, कि अगर हिंदू अपने वे नहीं सुधार सकता तो अडॉप्ट कर लो बुद्धिज्म को। कि इनके फॉलोअर, फॉलोअर ने भी जी 14 अक्टूबर, जैसे हमने पढ़ा 14 अक्टूबर 1956 को इन्होंने हिंदुइज्म को छोड़ के बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया और फॉलोअर बन गए जी। इनके काफ़ी सारे फॉलोअर थे, उन्होंने भी बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो गए जी, क्योंकि बुद्धिज्म इनके लिए जी बेस्ड है ह्यूमनिज्म पे, मानवता पे बेस्ड है जी, जो इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी, समानता और भाईचारे को प्रमोट करता है बुद्धिज्म। इन्होंने कहा जी I am born rejecting the religion of my birth, मैं अपने जो बर्थ पे मुझे धर्म मिला है उसको रिजेक्ट करता हूँ और डिस्कार्ड करता हूँ जी रिलीजन को, जो एक मैन और दूसरे मैन, एक आदमी आदमी के बीच में डिस्क्रिमिनेट करते हैं, भेदभाव करते हैं, मैं ऐसे रिलीजन को रिजेक्ट करता हूँ, अस्वीकार करता हूँ, क्योंकि ये मुझे इन्फीरियर ट्रीट करते हैं, मुझे कमज़ोर समझते हैं। तो इन्होंने रिजेक्ट कर दिया जी और बुद्धिज्म को अपना लिया। तो इस तरह से इनके लिए जी सोशल लेवल पे एजुकेशन दी जाए अगर अनटचेबिलिटी को हटानी है, मटेरियल लेवल पे जी मीन्स ऑफ लाइवलीहुड को अचीव किया जाए, पॉलिटिकल लेवल पे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन और मतलब अडॉप्ट करनी चाहिए, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनानी चाहिए, पॉलिटिकल पावर अपनानी चाहिए। नेक्स्ट स्पिरिचुअल लेवल पे इन्होंने सेल्फ असर्शन, असर्शन का मतलब है जी क्लेम, सेल्फ असर्शन, आत्मसमर्पण या कन्वर्जन, इन्होंने बताया जी तरीका अनटचेबिलिटी को, अनटचेबिलिटी को रिमूव करने के लिए। नेक्स्ट जी प्रेजेंट टाइम में Ambedkar जी की फिलोसफी कैसे रिलेवेंस है, उपयुक्त कैसे है जी, रिलेवेंस का मतलब है उपयुक्त, कैसे सूटेबल है Ambedkar जी की फिलोसफी। देखो कास्ट बेस्ड इनइक्वलिटी है, जो कास्ट जाति के आधार पर जो असमानता हमारे इंडिया में आज भी है, स्टिल परसिस्ट आज भी है, क्योंकि देखो जी जो दलित्स हैं उन्होंने पॉलिटिकल आइडेंटिटी तो एक्वायर कर ली है, मतलब कुछ लोग बन गए हैं, नेता वेता बन गए हैं, रिजर्वेशन के आधार पर उन्होंने पॉलिटिकल आइडेंटिटी हासिल कर ली है, लेकिन अभी भी वो सोशल डायमेंशन में बिहाइंड करते हैं जी, lag behind in social dimension, जैसे हेल्थ, एजुकेशन और इकोनॉमिक डायमेंशन में अभी भी पिछड़े हुए हैं।
नेक्स्ट जी कॉम्युनिक, देखो इस कास्ट बेस्ड सोसाइटी ने कम्युनल पोलराइजेशन कर दिया है हमारी सोसाइटी में, एक तरह से कम्युनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स भी क्रिएट किया है, तो सोसाइटी को पोलराइजेशन कर दिया जी हमारी सोसाइटी में कास्ट ने। तो ये ज़रूरी है कि अगर Ambedkar के विजन को, जो कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी है उसको अडॉप्ट किया जाए तो रिलीजियस ये कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी को मस्ट सुपरसीड रिलीजियस मॉरलिटी। मतलब अगर जो Ambedkar जी की फिलोसफी थी कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी की, अगर उसे रिलीजियस मॉरलिटी के मतलब रिलीजियस मॉरलिटी के मतलब उसके स्थान पे रिलीजियस मॉरलिटी को रिप्लेस करके कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी को अडॉप्ट किया जाए तो Indian constitution को डैमेज होने से बचाया जा सकता है और सोसाइटी में इक्वलिटी लाई जा सकती है। तो ये आपको लाइन लिखनी है ज़रूर कि कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी को अडॉप्ट करना चाहिए और रिप्लेस करना चाहिए रिलीजियस मॉरलिटी को। कंक्लूजन में क्या लिख सकते हैं जी, अगर mains में आंसर लिखना है, देखो एक हिस्टोरियन है जी, लेखक history के बारे में लिखते हैं, आर सी गुहा, रामचंद्र गुहा। इनके अकॉर्डिंग Bhimrao Ambedkar जी एक यूनिक एग्जाम्पल है जी। कैसे? इन्होंने जी सक्सेस हासिल की even in most adverse situation. देखो जी उस टाइम पे, आज भी देखो जी आपने देखा होगा विलेज एरियाज में बहुत डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव होता है, और उस टाइम में इनके टाइम पे जब ये रहते थे तो बहुत ही भेदभाव था, देश आज़ाद भी नहीं था, कोई इक्वलिटी नहीं। तो इतनी विपरीत कंडीशन में, एडवर्स सिचुएशन में इन्होंने अपने आप को सक्सेस दिलाई, तो ये एक यूनिक एग्जाम्पल है। आज भी सोशियो इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं हमारे सोसाइटी में, जैसे कास्टिज्म ही है जी, जाति प्रथा, कम्युनलिज्म है जी, समुदाय के आधार पे, धर्म के आधार पे होता है जी, सेपरेटिज्म है, जेंडर इनइक्वलिटी है जी, वुमेन्स के साथ, लड़कियों के साथ भेदभाव होता है जी, बहुत ही फॉर्म में होता है जी जेंडर इनइक्वलिटी, तो बहुत सारी फॉर्म है। तो इस तरह से जी अगर हमें हमारी इक्वलिटी लानी है जी सोसाइटी में, तो Ambedkar जी के स्पिरिट को अडॉप्ट करना पड़ेगा जी, उनके कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी के स्पिरिट को, ताकि सोसाइटी में इक्वलिटी लाई जा सके। तो इस लेक्चर में इतना ही जी।